क्या पूरे सीजन के लिए नॉमिनेट हुई Ankita lokhande? क्या दिल के मकान के लिए विकी ने अंकिता को पूरे सीजन के लिए नॉमिनेट कर दिया? क्या प्यार से बड़ा विकी के लिए गेम है या गेम से बड़ा अंकिता के लिए प्यार है? अब हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि हुआ ही कुछ ऐसा है। कल रीशफलिंग हुई घर की, तो कौन किसके साथ मकान में गया और कौन किससे अलग हुआ वो आपको बता देते हैं। थोड़े दिनों के लिए आप कह सकते हैं एक दो तीन दिन के लिए जो तीनों घर थे उन्हें बंद कर दिया गया था। दिल का मकान बंद कर दिया गया, दम का मकान बंद कर दिया गया, दिमाग का मकान जो था वो बंद कर दिया गया और सबको बोला गया भाई मोहल्ले में आकर रहना शुरू कर दो। कल शफलिंग हुई। शफलिंग कुछ इस प्रकार हुई कि बोला गया, अंकिता को बुलाया गया। अंकिता को पूछा गया कि किससे खेलती है, वो, वो हमेशा बोलती है कि मैं दिल से खेलती हूँ, इसलिए बुलाया bigg boss ने। bigg boss ने कहा तुम तुम्हें दिल का कमरा मिल सकता है। वो कहती ठीक है मिल सकता है। तो वो कहते इसलिए मिल सकता है, इसके बदले तुम्हें क्या करना होगा, नील को रिवोक करके, मतलब नील को हटाकर vicky jain जो होंगे, मतलब आपके जो पति होंगे, वो इस सीजन के लिए हर हफ्ते नॉमिनेट हो जाएंगे। तो जिस पर अंकिता जाहिर सी बात है वो नहीं मानेंगे, क्योंकि देखा गया है अंकिता हमेशा प्यार से ही बिहेव करती है, या अंकिता के विकी के लिए अंकिता के दिल में वो प्यार दिखता है। और फिर उन्होंने अंकिता ने बोला नहीं, तो उनके हाथ से, मतलब अंकिता के हाथ से दिल वाला मकान चला जाता है। उसके बाद यहाँ पर बात आई, विकी से पूछा गया, विकी को बुलाया गया थेरेपी रूम में और विकी से पूछा गया कि आप लोगों को दिल का मकान मिल सकता है। तो उनसे पूछा गया कि आप अंकिता के साथ रहना चाहेंगे? वो कहते हैं हाँ। तो आप, उन्होंने बोला, bigg boss ने बोला तो अंकिता को कौन सा कमरा अच्छा लगता है? तो वो बोलते हैं कि दिल वाला उसको अच्छा लगता है, तो मैं विकी अंकिता के साथ दिल वाले कमरे में रहना चाहूंगा। तो उन्होंने बोला ठीक है तुम दिल वाले कमरे में रह लो, लेकिन तुम्हें उसके लिए यहाँ पर अंकिता को पूरे सीजन के लिए नॉमिनेट करना पड़ेगा। तो आप लोगों को क्या लगता है क्या किया होगा विकी भैया ने? विकी भैया तो वैसे तो दिमाग से खेलता है, लेकिन शायद इस बार उन्होंने अपना दिल लगा दिया और वो नहीं माने। उन्होंने कहा नहीं मैं ये चीज़ नहीं कर सकता, और विकी भैया नहीं माने। और bigg boss ने कहा यार इस बार तो तुमने निराश कर दिया, क्योंकि हमेशा देखा जाता है विकी भैया दिमाग लगाते हैं और इस बार उन्होंने दिल से सोचा, यानी कि अंकिता के लिए सोचा, और उनके हाथ से भी दिल का मकान चला गया। मतलब दिल के मकान के लिए ऑफर आया था और दोनों ने ठुकरा दिया। अब ankita vicky से क्यों पूछा गया आपको बता देते हैं। दो दिन पहले bigg boss ने तीन ग्रुप्स अनाउंस किए थे। एक ग्रुप उन्होंने अनाउंस किया था जिसमें नाम था विकी का, अंकिता का, अभिषेक का, khanzaadi का, सना का और अनुराग डोभाल का। एक ग्रुप उन्होंने अनाउंस किया था मन्नारा, मुनव्वर, ईशा, समर्थ, रिंकू और नील का। और एक ग्रुप उन्होंने अनाउंस किया था ऐश्वर्या और अरुण का, जिनकी गेम bigg boss को लगता है अभी तक शुरू ही नहीं हुई है। तो ये अनाउंस किया। उसके बाद आज उन्होंने, मतलब कल उन्होंने bigg boss ने पूछा अंकिता और विकी से, जैसे कि हमने आपको बताया, तो दोनों ने मना कर दिया। फिर उनको दिल का कमरा नहीं मिला, तो फिर दिल का नहीं मिला तो उन लोगों को, यानी कि विकी को, अंकिता को, अभिषेक को, khanzaadi को, सना को और अनुराग को दम के मकान में शिफ्ट कर दिया गया। लेकिन एक इसमें ट्विस्ट भी था।
यहाँ पर विकी भैया कहते हैं कि क्या आप प्लीज़ मुझे अंकिता की जगह कोई और नाम दे दो, तो बोलते हैं bigg boss ठीक है, अगर उसकी जगह कोई और नाम देना होगा तो आप क्या देंगे? तो उन्होंने बोला अनुराग, मतलब अनुराग को रिवोक करके उन्होंने नील को एलिमिनेट किया था। अब नील को रिवोक करके वो अनुराग को करना चाहते हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि हाँ उन्होंने उस पॉइंट पर गलत किया। उन्होंने कहा कि मुझे बहुत टाइम से ऐसा फील हो रहा था जिससे अनुराग समझ नहीं पाए, क्योंकि उन्हें जब पता चला कि हाँ विकी भैया ने दोबारा मेरा नाम लिया है तो वो यहाँ पर नाराज हो गए। तो फिर ऐसे कुछ शफलिंग हुई, इन सबको दम के मकान में भेज दिया गया और अब कौन बचा? मुनव्वर, मनारा, ईशा, समर्थ, रिंकू, नील और ऐश्वर्या और अरुण, ये सब बचे। अब दिल के मकान में कौन जाएगा उसके लिए मुनव्वर, मनारा, ईशा, समर्थ, रिंकू, नील, ये सब थे। तो उनको दिल के मकान में भेजा गया। अब कैसे भेजा गया आपको बताते हैं। तो bigg boss ने पूछा कि अभी तक दिमाग के कमरे में कौन नहीं गए, तो हाथ उठे ईशा के, समर्थ के, नील के और ऐश्वर्या के। इन्होंने बोला कि हम भैया दिमाग के कमरे में कभी नहीं गए। तो bigg boss ने बोला आओ और मुझे अर्जी दो कि तुम्हें दिमाग का कमरा क्यों मिलना चाहिए। तो यहाँ पर सबने अपने अपने पॉइंट्स रखे और उसमें से जो चूज हुआ वो हुई ऐश्वर्या। अब उन्होंने कहा कि bigg boss ने कहा ये मेरी खुद की गलती है कि मैंने कभी ऐश्वर्या और अरुण को वो सेंटर पॉइंट में रखा ही नहीं कि हाँ वो दिखे, कि ऐसा लगे कि उनकी जर्नी स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ पर दिमाग वाले कमरे में bigg boss ने रखा ऐश्वर्या को और अरुण को, और दिल वाले कमरे में चले गए मुनव्वर, मनारा, ईशा, समर्थ, रिंकू और नील। तो ऐसे घर डिवाइड हुए। दिल के कमरे में मनारा, मुनव्वर, ईशा, समर्थ, रिंकू, नील गए। दिमाग के कमरे में ऐश्वर्या और अरुण को रखा गया, जिससे bigg boss के हिसाब से bigg boss को लगता है कि उनकी गेम ही शुरू नहीं हुई। दम के मकान में रखा गया विकी, अंकिता, अभिषेक, khanzaadi, सना और अनुराग को। टास्क हुआ था, ankita vicky आपको बताया कि थेरेपी में गए, रूम में बुलाया गया और ये सब चीजें हुई। रूम्स डिवाइड हो गए, लेकिन इस वक्त इन दोनों की लड़ाई हो जाती है, अंकिता और विकी की लड़ाई हो जाती है, क्योंकि अंकिता पूछती है कि bigg boss ने मेरा नाम लिया कि हाँ अंकिता को आपको हर चीज मतलब पूरे सीजन के लिए नॉमिनेट करना है, तो उसके बाद एक नाम तुमने लिया अनुराग का, तो क्या वो जो नाम था वो तुमने खुद बोला था या bigg boss ने बोला था कि हाँ बोलो? तो विकी ने बोला वो मेरे जहन में था, मैं बहुत देर से उसको अपने दिल में दबाए बैठा था और मैंने बोल दिया जब मुझे मौका मिला। तो यहाँ पर उन दोनों की आपस में लड़ाई हो जाती है, उन दोनों की भी आपस में बनते हुए नहीं दिखती और जब पता चला अनुराग को कि हाँ विकी भैया ने उनका नाम लिया है तो वो भी गुस्से में आ जाते हैं और उनको लगता है विकी यहाँ पर गेम खेल रहे हैं। अब इस बीच आपको क्या लगता है कि अब जब रूम्स शफल हो गए, मतलब घर वालों को अलग अलग रूम्स में भेज दिया गया, अब क्या नई चीजें देखने को मिल सकती हैं? और आपको साथ साथ ये भी बता दें कि अब घर को संभालने का जो टास्क है वो bigg boss ने ऐश्वर्या और अरुण को दे दिया है और वो चाहते हैं वही घर संभाले, क्योंकि अभी तक वो सेंटर में आए ही नहीं थे, सेंटर पॉइंट बने ही नहीं थे। तो अब bigg boss ने उन्हें सेंटर में लाकर खड़ा कर दिया। वो लोग देखेंगे कि क्या हो रहा है। और साथ ही साथ अब अपने कमरे से दूसरे कमरे में कोई नहीं जा सकता। मतलब होता था ना कि रात को, को उसका हस्बैंड उसमें उसका वाइफ उधर है तो वो शफल हो जाते हैं, कोई किसी के कमरे में सो जाता था, अब वो नहीं होगा। तो इसका इंश्योर भी उनको ही करना है, ऐश्वर्या और अरुण को। तो अब देखते हैं कि ये दोनों कैसे घर को संभालते हैं। आप लोगों को क्या लगता है कि इस बार इस हफ्ते bigg boss के घर में क्या होगा, इस बार घर से बेघर कौन होगा, इस पर आप लोगों का क्या कहना है वो हमें कमेंट करके बताएं। तमाम ऐसी और जानकारी के लिए हमारे चैनल NewsBook के साथ जुड़े रहें।